हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है gimp कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11, 10, 8, 7 के अंदर वो देखेंगे। और प्लीज़ गाइस यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है gimp और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं gimp का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा। बाकी या तो आप डायरेक्ट ये यूआरएल टाइप करके भी ओपन कर सकते हैं। ओपन होने के बाद यहाँ पे आपको होम पेज पे ही दिख जाएगा gimp डाउनलोड करने के लिए, या तो आप यहाँ पे क्लिक कर लीजिएगा या नहीं तो आपको यहाँ पे सेकंड टैब दिखेगा डाउनलोड का, या तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। दोनों में से आप कहीं भी क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको डाउनलोड करने के लिए दिख जाएगा, तो आपको क्या करना है, डायरेक्ट ईएक्सी डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा, या नहीं तो आपके केस में डायरेक्ट ऑटोमेटिक डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, या नहीं तो इस तरह से विंडो ओपन होता है। तो आपको क्या करना है, आप जहाँ पे भी ईएक्सी को सेव करना चाहते हो वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं ईएक्सी डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने ईएक्सी को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से ईएक्सी दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस ईएक्सी के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आप क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड में ही क्लिक करके आपको इंस्टॉल करना है। इसीलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से। यदि आपके केस में भी यूजर अकाउंट कंट्रोलर ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा। अब यदि आप ऑल यूजर के लिए इंस्टॉल करना चाहते हैं तो इसको आप सेलेक्ट कर सकते हैं, केवल इसी यूजर के लिए इंस्टॉल करना चाहते हैं तब ये वाला सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन आप क्या कीजिएगा, ऑल यूजर के लिए इंस्टॉल कर लीजिएगा, ये ज्यादा अच्छा होता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप अपने हिसाब से यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इस तरह से ये इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा।
कंप्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, फिनिश पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो जाएगा। अब यदि आप इस EXE को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो आप इसको डिलीट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इसको डिलीट भी कर सकते हैं। अब आपको क्या करना है, इसको ओपन करके चेक कर लेना है। ओपन करने के लिए आपको क्या करना है, सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे gimp टाइप कर देना है। टाइप करते हैं यहाँ पे आपको दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे कुछ सेकंड वेट करना है। कुछ सेकंड वेट करने के बाद ऑटोमेटिक ये ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये ओपन हो चुका है। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। अब यदि आप इसका वर्जन चेक करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, हेल्प के ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे अबाउट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे ये लेटेस्ट वर्जन दिख जाएगा, जो आज के डेट में लेटेस्ट वर्जन है यही है, यानी gimp 2.1.0। तो इस तरह से यहाँ पे gimp का वर्जन भी चेक कर सकते हैं। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर लीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.